मुस्लिमों के खिलाफ तो अगर एक कुत्ता भी टिप्पणी कर दे तो इस मुल्क में उसको लीडर बनाने की जो है कोशिशें चल रही है। 2016 से 2022 तक मात्र पांच छह सालों के अंदर चौबीस हजार एक सौ अट्ठावन लोगों पर यूएपीए के तहत केस दर्ज हुए हैं। मुस्लिमों के साथ में जो छल कपट कर रही है वो सरकार या कुछ एजेंसी नहीं कर रही है। सबसे बड़ा अगर यहाँ पर कोई छल कपट कर रहा है मुस्लिमों के साथ में तो वो जर्नलिज्म।
तमाम धर्मगुरु लगातार ऐसे मंच सजाकर और भगवा पटका ओढ़कर इस तरीके की बातें करते हैं और मंच से खुलेआम मुस्लिमों के लिए मार काट की बातें करते हैं, हथियार लेने के लिए लोगों को उकसाते हैं। इसी में नाम जुड़ता है रामदेव बाबा का, जो अभी हाल ही में टिप्पणी की है मुसलमानों को लेकर मंच से राजस्थान में। तो उसी के साथ हमारे साथ है जाकिर अली त्यागी जी, जो सोशल एक्टिविस्ट भी है, तमाम लोगों की बातें उठाते हैं, हक अधिकार की बात करते हैं। तो जाकिर अली जी, ये बताइए कि धर्म गुरु जो अपने आप को बताते हैं और तमाम ऐसे धर्म गुरु पटका ओढ़कर, भगवाधारी चोला ओढ़कर और दंगाई बात करते हैं, इस तरीके से मंच सजाते हैं, आप उसको लेकर के क्या सोचते हैं, वो सब बताइए।
देखो पूजा, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, लेकिन मैं आपको कहूंगा कि आपको खुद को एक एज ए जर्नलिस्ट अपनी एक गलती में सबसे पहले सुधार करना चाहिए, क्योंकि धर्मगुरु में मौलाना भी आते हैं। आपको यहाँ पर सिर्फ एक लफ्ज इस्तेमाल करना था कि हिंदू धर्मगुरु जो मुस्लिमों के अगेंस्ट रात दिन भड़काऊ भाषण दे रहे हैं, अगर आप धर्मगुरु लफ्ज का इस्तेमाल करेंगे तो उसमें सभी धर्मों के धर्मगुरुओं का मेंशन हो जाते हैं वो। और कि कोई भी मुसलमान मौलाना की तरफ से, किसी भी हाफिज, हाफिज की तरफ से या किसी भी मुस्लिमों के जो धर्मगुरु हैं उनकी तरफ से कोई भी एक विवादित लफ्ज के साथ में किसी भी धर्म के अगेंस्ट कोई टिप्पणी नहीं है। आप देखेंगे, जब आप एक रिसर्च करेंगे तो उसमें सिर्फ यही पाएंगे कि अगर आप एक लिस्ट बनाए जिसमें लिखे कि हंड्रेड उन लोगों की लिस्ट बनाई जा रही है
लेकिन मैंने भगवा चोले की भी बात की है,
भगवा चोले की, लेकिन उसमें जो है कुछ मुस्लिम धर्म गुरु भी आजकल जो है वो भगवा चोले ओढ़ लेते हैं, वो जो मौलाना टीवी डिबेट में बैठे रहते हैं।
भगवा चोला ओढ़ने लगे। अच्छा।
रही बात बाबा रामदेव की, तो बाबा रामदेव का जो बयान था वो ये बयान था कि मुस्लिम सिर्फ ये सिखाते हैं अपने बच्चों को कि नमाज पढ़ो, उसके बाद वो आतंकवाद फैलाए या वो हिंदुओं की लड़कियों को उठा कर ले जाए, इसके उनके बारे उन, उन, उनको इसके बारे में कोई खबर ही नहीं रहती। उसका सीधा सीधा कहना था कि मुस्लिमों के जो बच्चे हैं वो नमाज पढ़ पढ़कर आतंकवादी बनते हैं। बात दुर्भाग्यपूर्ण यह नहीं है कि उसने यह बयान दिया है, दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि CONGRESS शासित राज्य में अब तक लगभग 48 घंटे बीत जाने के बाद भी उसके खिलाफ आ, कोई एफआईआर रजिस्टर तक नहीं हुई है। तीन बजे के करीब बाड़मेर के एसपी का कहना था कि अभी तक हमें इस मामले में किसी की तरफ से कोई तहरीर या कोई कंप्लेन रिसीव नहीं हुई है जिसके आधार पर हम इसके खिलाफ एक्शन ले सकें। जब हमने ट्वीट किया तो ट्वीट मेरे साथ में और भी काफी लोगों ने किया था। फिर उधर से खबर आई कि बाड़मेर के एसपी ने इस मामले में जांच करना शुरू कर दिया है। अब बात यह है कि यह एक आम हो गया है, इसको नॉर्मलाइज किया जा चुका है, सामान्यीकृत किया किया जा चुका है। मुस्लिमों के खिलाफ तो अगर एक कुत्ता भी टिप्पणी कर दे तो इस मुल्क में उसको लीडर बनाने की जो है कोशिशें चल रही है। यति नरसिम्हानंद मुस्लिमों के खिलाफ नरसंहार की अपील करता है।
धर्मशास्त्री जो अभी जो है छतरपुर से है मध्य प्रदेश के, वो टिप्पणी कर रहा है, वो कह रहा है कि मेरे पास पैसा नहीं है, अगर पैसा होगा तो सबसे पहले मैं बुलडोजर खरीदूंगा और मुस्लिमों के घर पर चलाऊंगा।
धीरेन्द्र शास्त्री।
धीरेन्द्र शास्त्री बुलडोजर चलाने की यहाँ पर बात चल रही है।
हम्म।
वसीम रिजवी जो कि बाद में नाम बदलकर वो धर्म और जो है नाम भी बदलकर वो जितेंद्र नारायण उर्फ त्यागी उसने अपना नाम रखा। उन लोगों ने फरवरी 2022 में हरिद्वार में एक सभा की। उस वो सभे सभा का जो आयोजन हुआ था वो इस बैनर तले हुआ था कि धर्म संसद के नाम पर वो एक आयोजन उसका किया गया था। उसमें मुस्लिमों के खिलाफ हथियार इकट्ठा करने की बात की गई थी, मुस्लिमों के खिलाफ जेनोसाइड की जो है अपील की गई थी।
हम्म।
सरकार ने वहां की ने दबाव बना तो एफआईआर रजिस्टर्ड किया, उनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया। जब हाई कोर्ट ने उनको बेल दिया तो इस शर्त पर दिया था कि आज के बाद ये यहाँ से जेल से रिहा होने के बाद ये कोई भड़काऊ भाषण नहीं देंगे, अगर ये भड़काऊ भाषण दिया तो उनके खिलाफ एफआईआर रजिस्टर्ड हो जाएगी। वो आए दिनों मुस्लिमों के खिलाफ जेल से बाहर आने के बाद भड़काऊ बयान बयानबाजी कर रहा है और सरकार उसका कुछ नहीं कर पा रही है। सुप्रीम कोर्ट के जो आदेश था उसको बेल देते वक्त उस आदेश का वो वायलेशन कर रहा है। उसके साथ साथ वो 153, दो सौ पिचानवे ए, इन सारे जो एक्ट हैं, जो दो धर्म धर्मों के बीच में जो द्वेष फैलाने की जो एक एक एक्ट बनाया गया था उन सबका वायलेशन कर रहा है, लेकिन मजाल की कोई उस पर जो कोई कार्रवाई कर सके। तो यहाँ पर यह तो एक सामान्यकृत किया जा चुका है कि नुपुर शर्मा ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ टिप्पणी की, उसको लीडर बना दिया गया। लगभग सौ से ज्यादा मुल्कों ने नुपुर शर्मा पर एफआईआर करने की मांग की, एफआईआर हुआ, लेकिन आज तक सरकार ने उस पर कोई कार्रवाई नहीं की है। आप ले लीजिए कि कितने नाम है यहाँ पर। टी राजा सिंह जो कि हैदराबाद की, आंध्र प्रदेश की, तेलंगाना की, क्योंकि तेलंगाना भी जो आंध्र प्रदेश का ही हिस्सा था, वो वहां की घोषा महल सीट से विधायक है और चौथी बार का विधायक है। वो आए दिनों मुस्लिमों के सर काटने की बात कर रहा है। हाल ही में उसने मुंबई में भी अभी एक शकल, एक ऑर्गेनाइजेशन थी शकल समाज की, उसकी तरफ से एक प्रोग्राम आयोजित किया गया, उसमें उसने भड़काऊ बयान दिया जिसमें उसने कहा कि मुस्लिमों को जो है ऐसा करेंगे और वैसा करेंगे और सभी लोगों को तैयार रहना चाहिए। उन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
वो सनातनी है भाई, सनातनी संस्कारी है वो।
अब संस्कारी है या सनातनी है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि वो मुस्लिमों के खिलाफ जेनोसाइड की अपील करेंगे। खैर करे, हमें उस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि जब सरकार को इस चीज को लेकर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। लेकिन दिक्कत यह है कि जब मुस्लिम समुदाय उन पर एक्शन के लिए शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन भी करता है तो उस पर यूएपीए के तहत कार्रवाई कर दी जाती है। 2016 से 2022 तक मात्र पांच छह सालों के अंदर चौबीस हजार एक सौ अट्ठावन लोगों पर यूएपीए के तहत केस दर्ज हुए हैं। उन चौबीस हजार एक सौ अट्ठावन में से सिर्फ 155 पर ही सरकार जो है आरोप साबित कर पाई है, सरकार, एजेंसियां और मीडिया मिलकर, क्योंकि मीडिया भी अब यहाँ पर आरोप तय करती है।
यानी इसका अगर कन्विक्शन रेट देखा जाए तो 0.5 परसेंट आता है। बाकी के 24 परसेंट लोग जेलों में आज भी यूएपीए के तहत जो है वहाँ पर सड़ रहे हैं। चौबीस हज़ार के करीब लोगों पर यूएपीए लगा है। उमर खालिद को देख लीजिए, सिद्दीक कप्पन 28 महीने में जेल से रिहा हुए हैं। तो देखिए कि वो लोग मुस्लिमों के अगेंस्ट किस तरीके से नरसंहार की अपील कर रहे हैं, जीनोसाइड की बात कर रहे हैं, उन पर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। और अगर मुस्लिम समुदाय के लोग, स्टूडेंट्स उनके खिलाफ प्रदर्शन करें सिर्फ इसलिए कि उन पर कार्रवाई हो जाए, उन पर यूएपीए के तहत उनको जेलों में डाला जा रहा है।
इसका इसका दोष किसको दे रहे हैं आप? मतलब किसको किसे कहना चाह रहे हैं?
इसका दोष तो खुद हमें, हम हम खुद जो है इसके जो है दोषी हैं असल में। यानी मुस्लिमों पर जुल्म भी होगा और उसको अगर आप डॉक्यूमेंटेशन करेंगे, अगर कोई उसका डॉक्यूमेंटेशन कर रहा है तो उस पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटकनी है। आपके सामने एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल तीस्ता सीतलवाड़ है कि वो ज़किया जाफरी को लेकर गुजरात की जो है एक लोअर कोर्ट से लेकर वो उसको सुप्रीम कोर्ट तक लाती है तो उसको अरेस्ट कर लिया जाता है कि ये यहाँ पर कहानी मैनिपुलेट कर रही थी और उसका मिसयूज कर रही थी, उसकी भावनाओं के साथ ज़किया जाफर की भावनाओं के साथ में खिलवाड़ कर रही थी। तो यहाँ पर कोई हिंदू अगर मुस्लिमों के समर्थन में आवाज भी उठाने की कोशिश करेगा तो वो भी जेल में जाएगा और जेल गए भी हैं और आगे भी जाने वाले हैं।
तो यानी उर्दू नाम होना मतलब आतंकवादी है।
हम तो इस चीज को कहते आए हैं कि नहीं है, लेकिन यहाँ का समाज समझता है इस चीज को। अब किसी भी बंदे को जो है सिर्फ ये बताकर गिरफ्तार कर लिया जा रहा है कि ये पीएफआई का बंदा है, जबकि पीएफआई पर बैन लगे हुए लगभग छह सात महीने हो गए हैं। ये सोचने वाली बात है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन पर बैन लग चुका है उसके कोई कार्यकर्ता बचा ही नहीं है। खुद वो भंग कर चुके हैं अपनी जो है पूरी की पूरी टीम को,
तो ऐसी ऐसी छवि क्यों बनाई गई कि मुस्लिम है तो उसको आतंकवादी? क्या इसको सिनेमा का भी दोष दे सकते हैं? एक पठान का भी अभी चला था, मैं पठान पे नहीं आऊँगी, लेकिन हमेशा से दिखाया गया है कि कोई अगर आतंकवादी है तो उसको टोपी और दाढ़ी दिखाई जाती है, हमेशा मुस्लिम को आतंकवादी दिखाया जाता है।
क्योंकि यहाँ की जनता देखना चाहती है उस चीज को। यहाँ की जनता अगर किसी मूवी में एक एक्ट है जिसमें यह दिखाना है कि टेररिस्ट ने कहीं पर हमला किया है, तो यहाँ की जनता सिर्फ उसी सीन को एक्सेप्ट करेगी जब तक उसमें कोई दाढ़ी टोपी वाला नहीं होगा। यहाँ की जनता को कबूल है ये चीजें। यहाँ पर नरसंहार की अपीलें की जा रही है, जीनोसाइड की अपीलें की जा रही हैं, और वो पब्लिक जो है सड़कों पर नहीं उतरती है। आपको मैं एक चीज बताता हूँ कि कोई भी व्यक्ति अपनी खुद की वकालत नहीं कर सकता है। उसकी वकालत अगर वो एक एडवोकेट है, अगर उसके ऊपर केस भी रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसको अपनी वकालत करवाने के लिए कोर्ट में दूसरा वकील रखना ही पड़ता है। तो मेरे तो यह यही अपील है, यही मैं एक मैसेज देना चाहूँगा कि अगर मुस्लिम समुदाय के खिलाफ कुछ हिस्सा हिंसा की बातें हो रही हैं, उनके खिलाफ कोई भड़काऊ बयानबाजी हो रही है, तो यहाँ के हिंदू समुदाय के लोगों को उन लोगों के खिलाफ सड़कों पर उतरना चाहिए जो उन्हीं के बीच के लोग जो है मुस्लिम।
हिंदू राष्ट्र बनाया जा रहा है, विश्व गुरु कहा जा रहा है,
बना लो, हम भी रह लेंगे आपके हिंदू राष्ट्र में, हम रहते आ रहे हैं, अनऑफिशियल तो हिंदू राष्ट्र ही है, क्या नहीं चल रहा है यहाँ पर, नीचे से लेकर ऊपर तक जो है वही सारे उन्हीं चीजों को अमली जामा पहने।
लेकिन मोदी जी का एक हाल ही में एक जो है बयान आया था, उन्होंने कहा था कि भाई मुसलमानों के खिलाफ इस तरीके की बातें ना करें नेता लोग।
कलम का सर कलम करने की इस मुल्क में कोशिश की जा रही है। ये जर्नलिस्ट की नहीं, जामिया के दर्जनों छात्र आज भी जेलों में हैं।
सिद्दीक कप्पन यूएपीए में अट्ठाईस महीने में जेल से आ रहा है, लोगों को ये भी नहीं मालूम है कि उस पर कौन सा देश क्या केस लगाया गया था। मीडिया के लोग कह रहे हैं कि वो एनएसए में जेल में गया था, एनएसए बताया जा रहा है, उसको कमज़ोर दिखाने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पर मुस्लिमों के साथ में जो छल कपट कर रही है वो सरकार या कुछ एजेंसी नहीं कर रही है। सबसे बड़ा अगर यहाँ पर कोई छल कपट कर रहा है मुस्लिमों के साथ में तो वो जर्नलिज्म, वो मीडिया के लोग कर रहे हैं।
तो अभी आपने जिस तरीके से बताया, सारा आपने किस्सा बताया, तो क्या आप हमारे देखने वाले दर्शकों को और, और जो मेरे चैनल को देखने वाले और भी लोग हैं, तो क्या सरकार से कुछ गुहार करना चाहेंगे, कुछ कहना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
सरकार से तो नहीं, लेकिन अगर आपके कुछ दर्शक हैं तो मैं उनसे यही कहूँगा कि शाद आद आबाद रहेंगी जंजीरें, शादाब रहेंगी वीराने, जब तक दीवाने जिंदा हैं फूलेंगी फलेंगी जंजीरें। हफीज़ मेरठी साहब का शेर था। उसमें सिर्फ यही है कि तय इस मुल्क की आवाम को करना है कि इस मुल्क को जो है आपको किधर ले जाना है। मैं देख रहा था कि मुंबई में अभी जो धर्म संसद हुआ था उसमें छः से सात साल साल की जो है छोटी छोटी बच्चियां थी जो मुस्लिमों के खिलाफ नारेबाजी कर रही थी और वहाँ पर मुस्लिमों के खिलाफ नर जीनोसाइड की अपील की जा रही थी और वो उसमें हाथ उठाकर जो है जिंदाबाद कर रही थी। ये छोटे छोटे बच्चों को भी देखना है। चैनल के माध्यम से अगर कुछ लोग देख रहे हैं तो देखना यही है और सुनना यही है कि किधर इस मुल्क को ले जाना है। इस मुल्क को सेकुलर मुल्क कहा जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी इस मुल्क में कही जाती है।
इतनी आपके ऊपर एफआईआर हुई है, मुकदमे हुए हैं, तो अभी भी क्या हक अधिकारों की बात करेंगे? क्या उनकी आवाज़ें उठाते रहेंगे या फिर डर से चुप हो जाएंगे?
उठाएंगे नहीं, उठा रहे हैं, उठाते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। इंशाल्लाह यहाँ यहाँ अब हमें किसी से भी कोई उम्मीद नहीं रही है। हालांकि कुछ लोग जो है अदालतों से ज़मानत लेने के लिए यही कहते हैं कि आज भी हमारा देश की देश के संविधान में अदालतों में भरोसा है। यूएपीए में लगभग चौबीस साल में जो है श्रीनगर के लोग जो है समलेटी बम कांड में बरी किए जाते हैं।